Hello everyone, today I will teach you the topic large intestine. मैं बेटा बात कर रहा हूं किसकी? large intestine की बात कर रहा हूं। सबसे पहले बेटा हम बात करते हैं कि large intestine है तो large intestine क्यों नाम देते हैं। large intestine इसलिए बोलते हैं क्योंकि large intestine का जो डायमीटर है वो लार्जर होता है, किसके कंपेयर में? स्मॉल intestine. जैसे स्मॉल intestine होती है तो स्मॉल intestine के जो डायमीटर होता है वो स्मॉल होता है, है ना। लेकिन large intestine का जो डायमीटर होता है वो लार्जर होता है, इसलिए इसको large intestine नाम देते हैं हम, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि इसका जो डायमीटर होता है, डायमीटर कैसा होगा बेटा इसका? डायमीटर एक तरह का लार्जर होता है, है ना। Diameter is larger. Second point बेटा, जो large intestine है, इस large intestine के अगर मैं एक लेंथ की मैं बात करता हूं तो ये अप्रोक्सीमेटली 1.5 मीटर है ना, 1.5 मीटर लॉन्ग देखने को मिलती है। अब मैं बात करता हूं कि large intestine के को हम large intestine के अंदर कितने पार्ट्स होते हैं, इनको हम कितने पार्ट के अंदर डिवाइड कर सकते हैं। तो बेटा large intestine के, के, के मैं अगर पार्ट्स की मैं बात करता हूं तो मैं इनको मेनली थ्री पार्ट के अंदर डिवाइड कर सकता हूं। तो इसके अगर मैं पार्ट्स की बात करता हूं तो बेटा कौन-कौन से पार्ट्स होंगे थ्री। सबसे पहले एक पार्ट होता है जिसको मैं नाम दे रहा हूं यहाँ पे बेटा सीकम। सेकंड पार्ट यहाँ पर होगा colon. थर्ड पार्ट बेटा यहाँ पर होगा रेक्टम। कौन सा पार्ट होगा बेटा यहाँ पर? रेक्टम। तो मेनली बेटा मैं कितने पार्ट के अंदर इसको डिवाइड कर देता हूं? मेनली थ्री पार्ट के अंदर डिवाइड करता हूं, राइट। तो सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पर सीकम की बात करता हूं। किसकी बात करता हूं मैं यहाँ पर? सीकम की बात करता हूं। तो जो एक सीकम होता है, सीकम एक सीकम में क्या होता है, एक एक ब्लाइंड सेक, एक राउंडेड स्ट्रक्चर होती है। कैसी होती है? ब्लाइंड सेक एक राउंडेड स्ट्रक्चर होती है। उस राउंडेड स्ट्रक्चर को हम यहाँ पे नाम देते हैं अपेंडिक्स, वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स। तो सीकम में और सीकम के अगर मैं स्ट्रक्चर की बात करता हूं, एक तो पाउच लाइक स्ट्रक्चर होती है, है ना, एक पाउच लाइक स्ट्रक्चर जिसको मैं नाम दे रहा हूं सीकम। सीकम क्या है? Is a pouch like structure, है ना। कैसा है बेटा सीकम? एक पाउच लाइक स्ट्रक्चर होती है, पाउच लाइक स्ट्रक्चर जिसको मैं क्या नाम दे रहा हूं? सीकम नाम दे रहा हूं। और बेटा इसी पाउच लाइक स्ट्रक्चर में ही क्या होगा, एक तरह का एक राउंडेड ब्लाइंड से एक स्ट्रक्चर प्रेजेंट होगी। कैसी? राउंडेड।
नाम दे सकते हो राउंडेड ब्लाइंड सेक स्ट्रक्चर, है ना, ब्लाइंड सेक स्ट्रक्चर। तो उस राउंडेड ब्लाइंड सेक स्ट्रक्चर को ही मैं यहाँ पर नाम देता हूँ बेटा वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स। क्या नाम देता हूँ? वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स नाम देता हूँ, है ना। तो वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स बेटा किसका पार्ट है? एक सीकम का ही पार्ट है, है ना, जो कि राउंडेड एक तरह का ब्लाइंड सेक होता है, है ना, स्मॉल राउंडेड ब्लाइंड सेक आप ऐसे नाम दे सकते हो। तो वो एक वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स होता है। दूसरी चीज है कि बेटा जो सीकम है, है ना, caecum approximately, caecum approximately six centimetre in length में होता है, है ना। कितना होता है? सिक्स सेंटीमीटर इन लेंथ में होता है। दूसरा हम ये नाम देंगे कि जो वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स है ये क्या है, एक सीकम का एक पार्ट है, या हम कह सकते हैं सीकम में जो आउटग्रोथ हमको देखने को मिलती है उस सीकम की आउटग्रोथ को ही हम क्या नाम देंगे? वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स नाम देंगे। तो अगर आपसे कोई कहता है कि भाई what is the vermiform appendix, vermiform appendix it is the outgrowth of caecum, है ना, it is the outgrowth of caecum, outgrowth of caecum. मैंने यहाँ पे लिखा है बेटा आउटग्रोथ ऑफ सीकम। सीकम की आउटग्रोथ को हम क्या नाम देते हैं? वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स नाम देते हैं। तो जो ये वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स है एक्चुअली में ये वेस्टिजियल होती है। कैसी होती है? वेस्टिजियल होती है, राइट। चलिए अब मैं इसको इरेज करता हूं, तो अब मैं सेकंड कोलोन के बारे में बात कर लेता हूं। तो अब मैं यहाँ पर सेकंड में बात कर रहा हूं यहाँ पर कोलोन, है ना। जब मैं यहाँ पे कोलोन की बात करता हूं तो कोलोन को भी, कोलोन क्या है, कोलोन क्या है जो कि सीकम के बाद में जो रीजन होगा वो कौन सा रीजन कहलाता है? कोलोन रीजन कहलाता है। कौन सा रीजन कहलाएगा? Colon region. तो हम कह सकते हैं कि कोलोन किसके बाद आएगा? सीकम के बाद। तो जैसे अगर मैं यहाँ पर कोलोन को भी मेनली फोर रीजन्स के अंदर डिवाइड कर सकता हूं। किसके अंदर डिवाइड कर सकता हूं? मेनली फोर रीजन्स में कोलोन को मैं यहाँ पर डिवाइड करता हूं। तो बेटा फोर रीजन्स कौन-कौन से होंगे? देखो सबसे पहले हम बात करते हैं असेंडिंग, है ना, किसकी बात करते हैं? असेंडिंग कोलोन की। किसकी? असेंडिंग कोलोन की। सेकंड में यहाँ पे बात करूंगा ट्रांसवर्स, है ना, ट्रांसवर्स कोलोन की मैं बात करता हूं। थर्ड बेटा मैं यहाँ पे बात करता हूं, जैसे ट्रांसवर्स के बाद में आ जाएगा बेटा एक डिसेंडिंग कोलोन, कौन सा आ जाएगा? Descending colon. और फोर्थ बेटा मैं बात करता हूं यहां पर सिग्मोइड, है ना, सिग्मोइड कोलोन। किसकी बात कर रहा हूं? सिग्मोइड कोलोन, है ना। एक तरह के सिग्मोइड कोलोन, कोलोन को हम पेल्विक कोलोन भी नाम देते हैं। दूसरा नाम क्या है बेटा इसको? पेल्विक नाम भी देते हैं हम। तो मेनली मैं इनको फोर रीजन्स के अंदर क्या कर सकता हूँ, डिवाइड कर सकता हूँ। तो जैसे मान लीजिए मैं एक डायग्राम बनाता हूँ कि ये एक large intestine है, राइट। ये जो डायग्राम मैं बना रहा हूँ यहाँ पर, ये क्या है, एक तरह की large intestine में यहाँ पे ड्रॉ कर रहा हूँ, है ना। तो ये एक large intestine है और large intestine के अंदर ये जो यहाँ पर मैं दिखा रहा हूँ ये रेड कलर से, तो इसको तो मैं यहाँ पे क्या नहीं, नाम दिखा दूँगा बेटा, ये तो क्या हो गया वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स, है ना। ये क्या हो गया एक तरह की वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स। और वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स के बाद ये कौन सा पार्ट कहलाएगा बेटा हमारा, सीकम। कौन सा पार्ट होगा बेटा ये, सीकम। और सीकम में एक आउटग्रोथ होती है, उस आउटग्रोथ को मैं यहाँ पे क्या नाम दे रहा था, अपेंडिक्स नाम दे रहा था, है ना। क्या नाम दे रहा था, अपेंडिक्स। तो अपेंडिक्स क्या है, सीकम की आउटग्रोथ जिसको मैं अपेंडिक्स नाम दे रहा हूं। उसके बाद में ये वाला जो रीजन स्टार्ट हो रहा है, है ना, इस रीजन को मैं यहाँ पर, ये पूरा जो रीजन है ये डॉट डॉट में यहाँ पे दिखा रहा हूँ, ये पूरा रीजन यहाँ पर, यहाँ तक जो रीजन है वो रीजन क्या कहलाएगा, colon कहलाता है। तो इस रीजन को तो मैं यहाँ पे क्या नाम दे दूँगा बेटा, colon नाम दे दूँगा। तो बेटा colon के अंदर देखो कौन कौन से रीजन आता है, असेंडिंग colon आता है, है ना, ट्रांसवर्स टीसी के नाम से मैं डिनोट कर देता हूँ, असेंडिंग colon को एसी के नाम से, है ना। तो असेंडिंग colon है, ट्रांसवर्स colon है, डिसेंडिंग colon को मैं डीसी के नाम से डिनोट कर रहा हूँ, सिग्मोइड colon को मैं एससी से डिनोट कर रहा हूँ। तो आप देखिए इस colon के अंदर कितने रीजन है, इस colon के अंदर कितने रीजन है, फोर रीजन है। तो फोर रीजन में जैसे फर्स्ट रीजन बेटा कौन सा होगा, ये असेंडिंग, असेंडिंग colon होगा। कौन सा होगा, असेंडिंग colon. असेंडिंग का colon मतलब ऐसे ऊपर की ओर चढ़ता हुआ, है ना, ये रीजन, उसको असेंडिंग colon नाम दे रहे हैं। असेंडिंग colon के बाद में ये वाला जो रीजन आता है इसको मैं नाम देता हूं ट्रांसवर्स colon, क्योंकि ये कैसा दिखाई दे रहा है, हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में दिखाई दे रहा है ना, तो हॉरिजॉन्टल फॉर्म में। तो ये एक ट्रांसवर्स colon हो गया। ट्रांसवर्स colon के बाद में ये जो रीजन है इसको मैं नाम देता हूं डिसेंडिंग colon, और डिसेंडिंग colon के बाद में ये कौन सा colon होगा, सिग्मोइड colon. और सिग्मोइड colon के बाद एक और रीजन आता है जिसको मैं यहाँ पर नाम देता हूं बेटा रेक्टम। क्या नाम देता हूं बेटा, रेक्टम। तो जैसे सेकंड हमारा हो गया colon, और थर्ड बेटा कौन सा होता है हमारा यहाँ पर, रेक्टम। तो रेक्टम क्या है, एक लास्ट पार्ट है, है ना, large intestine का जो लास्ट पार्ट होगा वो कौन सा होगा बेटा, रेक्टम, है ना। अब अगर मैं रेक्टम की बात करता हूं तो रेक्टम जो एक कह सकते हैं कि रेक्टम अबाउट हम कह सकते हैं ट्वेंटी सेंटीमीटर, है ना। अगर लेंथ की मैं बात करता हूं तो ट्वेंटी सेंटीमीटर इन लेंथ में देखने को मिलता है ना।
दूसरी चीज है कि ये एक टू सेंटीमीटर है ना, अबाउट टू सेंटीमीटर लॉन्ग एक स्ट्रक्चर के अंदर आ, कह सकते हैं टर्मिनेट होता है और उस टू सेंटीमीटर स्ट्रक्चर को ही हम क्या नाम देते हैं, एनल कैनाल नाम देते हैं। क्या नाम देते हैं? Anal canal. तो एनल कैनाल रेक्टम एक तरह का एनल रेक्टम से ही एक तरह की एनल एनल कैनाल का फॉर्मेशन होता है। और एनल कैनाल कितनी होती है? टू सेंटीमीटर, है ना, कितनी होती है? टू सेंटीमीटर। या हम कह सकते हैं कि rectum terminate into the anal canal, है ना। तो ये एक मैंने डायग्राम आपको ड्रॉ किया एक large intestine का, राइट। और इसके अंदर कौन कौन से रीजन्स होते हैं? फोर रीजन्स होते हैं, ascending colon, transverse colon, descending colon और सिग्मोइड colon, राइट। अब मैं यहाँ पे बात करता हूँ कि भाई large intestine के अंदर का क्या क्या फंक्शंस होता है। तो यहाँ पे मैं यहाँ पर फंक्शंस की बात कर रहा हूँ, है ना। Functions of large intestine, functions of large intestine, large intestine के अंदर का क्या फंक्शंस होता है। तो सबसे पहला फंक्शंस है कि ये ओनली म्यूकस को सिक्रीट करती है, है ना। ओनली इससे क्या सिक्रीट होगा बेटा? म्यूकस सिक्रीट होगा, ओनली म्यूकस सिक्रीट होता है, है ना। तो म्यूकस का काम क्या होता है बेटा? फूड को लुब्रिकेट करना, है ना। फूड लुब्रिकेशंस में इसका काम है, है ना। फूड को लुब्रिकेट करने का काम करते हैं। फूड को सॉफ्ट बनाने का काम कौन करता है? म्यूकस करता है, क्योंकि म्यूकस ही सिक्रीट करती है। large intestine का काम है म्यूकस को सिक्रीट करना और फूड को लुब्रिकेट करना। लेकिन large intestine से कोई भी डाइजेस्टिव एंजाइम सिक्रीट नहीं होता। तो मैं यहाँ पे एक पॉइंट लिख सकता हूं बेटा, no digestive enzymes are secreted, no digestive enzymes are secreted, no digestive enzyme, कोई भी डाइजेस्टिव एंजाइम सिक्रीट नहीं होता, ओनली म्यूकस ही सिक्रीट होता है। ये पॉइंट हमें याद रखना है। चलिए दूसरी चीज है कि बेटा large intestine का जो colon वाला रीजन है, उस colon रीजन के अंदर क्या प्रेजेंट होते हैं? ई कोलाई बैक्टीरिया प्रेजेंट होते हैं। E coli bacteria present in colon, कहां पे प्रेजेंट होंगे बेटा? Colon के अंदर। और ई कोलाई बैक्टीरिया क्या करते हैं? अनडाइजेस्टेड मैटर को क्या करेंगे? उसको फीड करेंगे और अनडाइजेस्टेड मैटर से बेटा ये क्या प्रोड्यूस करते हैं? ये विटामिन्स को प्रोड्यूस करते हैं, है ना। प्रोड्यूसेस द विटामिन्स, है ना। ये विटामिन्स को प्रोड्यूस करते हैं। जैसे विटामिन्स में नाम दे सकता हूं, विटामिन बी ट्वेल्व है, है ना, विटामिन बी वन है, ऐसे इन विटामिन्स को प्रोड्यूस करते हैं। तो ई कोलाई का काम क्या है कि ई कोलाई large intestine के अंदर रहती है और large intestine में भी कहां पर, जैसे colon वाले रीजन के अंदर होगी, है ना। तो ई कोलाई क्या करता है कि अनडाइजेस्टेड मैटर को फीड करता है और अनडाइजेस्टेड मैटर को फीड करके क्या बनाता है? विटामिन्स का फॉर्मेशन करता है। दूसरा है कि large intestine only Some water, minerals and certain drugs का एब्जॉर्प्शन करने के में हेल्प करती है large intestine, है ना। चलिए बेटा, अगर ये वीडियो आपको बहुत अच्छे से समझ में आया है तो आप इसको लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you everyone.